पाकिस्तान भारत को बड़ी धंकिया देना शुरू गरें पता नहीं भारत को धमकि देते वे पाकिस्तान के परदानमंतरी ने कश्मीरियों पर हो रहे जल्म पर सवाल उठाते वे का कि हम कश्मिरियों पर जुर्ण नहीं सै सकते साथ ही P.O.K. पर अगर भारत ने हमला किया तो हम मुटोड जवाब देंगे कई ऐसी बाते आप अत्ती जनक कही हैं जिससे भारत को काफी बुरा लग सकता है जनाब स्पीकर गुजशता कई सालों से बात जाली बयानिये पेश कर रहा है और कश्मिरी अवाम की अवामी और मकामी जद्वजध को देश्चत गर्दी का गलत लेबल लगा अगर कमजोर करने की कोशिश कर रहा है ये इन लोगों की शभी को दागदार करने की इंतिहाई शरमनाक कोशिश है जो अपने हुकूप के लिए बहादुरी से खड़े हुए है देश्चत गर्दी और अवाम की जद्वजध आजदी में वाज़े फर्क है देश्चत गर्दी एक आलमी मसला है और इसका सबसे ज़्यादा खौफ़नाग पहलूस वक्त होता है जब इसके रतकाब कोई रियास्त करती है हम बारत की तरफ से कश्मीरियों के खिलाफ रियास्ती देश्चत गर्दी का मशाहिदा कर रहे हैं कश्मीर में वाहे देश्चत गर्द बारत है जनावे स्पीकर बारती कयादत आजाज जमू कश्मीर और गिलगित पलतिस्तान पर भी दावा कर रही है मैं आज के दिन फिर से ये बिलकुल वाज़े करना चाहता हूँ कि हम पर अमन बकाए बाहमी पर यगिन रखते हैं हम ज्यादा से ज्यादा ताम्मुल का मुषजारा कर रहे हैं हम तनाजा नहीं चाहते हैं ता हम हमारे पास हमला करने की सूरत में सबरदस्ती और मौसर तरीके से जबादे activity कूबत और सलाय्य है भारत इस हवाले से हमें कई बार अजमा चुका है और अगर दुबारा कोई खायश है तो सरम बच्चश मेरा हम उसके लिए तयार हैं मगर आपको उदादों कि पाकिस्तान के जो सेना पती हैं उन्होंने भी भारत को धंकी दिया कहा कि अगर पाकिस्तान ऑक्किपाइट कश्मीर के एलिया में हमला किया तो हम जवाबी कारवाई करेंगे जरा सा भी हैजिटेट नहीं होंगे यह बात उन्होंने बिल्कुल भारत के करीब बॉर्डर पर एलो सी के करीब आकर पाकिस्तान ऑक्किपाइट कश्मीर के एलाखे में कही है मेरे दोस्तो समंद्री इंटरनाशनल वाटर में भारत के कई सारे मशवारे फस गAY थे उनकी नाओ खराबो गई थी पाकिस्तान की नोसेना ने उनकी जान बचाई है तंगवादी भी क्रोस फारिंग में मारे गए हैं उदर भारत से खुननस मालदीव की खतम ही नहीं हो रही है मालदीव के राशपती मोहञ्मद मौईज़ू ने पहली बार राशपती बनने के बाद जब पहला बयान पहली बार इसपीच अपने संसद में दी तो भारत का नाम करना अभी से हम पर भारी पड़ रहा है हम इनके बात से सहमत नहीं है बारत को काफी जादा जो है ताना कसने के बाद मुहम्मद मौईजु ने आगे ये भी कहा कि जब भारते फॉज यहां से निकल जाएगी मालदीव से तो हम अपनी डिफेंस मजबूत करेंगे यानि अपन जटका देते हुए भारत के 23 मजबारों गिरफ्तार कर लिया यह कहते हुए कि हमारे समुंद्र के इलाके में आ गए थे वहीं भारत की डिफेंस कंपनी सरकारी डी डी ओ ने एक और जबरदस्त मीजाइल का सफल परिक्षण किर रहा है एक बार फिर से भारत के पास नई ता मेरे दोस्तों इंडिया के हाई कमिशन ने कैनेडा से साफ सीधी बात कह दी है कि अगर कैनेडा हम से कोई जानकारी शेयर नहीं करेगा तो हम भी अपनी कोई भी जानकारी साजा कैनेडा से नहीं करेंगे साफ सीधी बात शौट में यह है कि कैनेडा और भारत दिश्ते भले बीच बीच में बोले जा रहे थे कि ठीक हो रहे हैं ठीक हो रहे हैं लेकिन एक खटास जो पैदा हो गई है वो लगातार बढ़ती जा रही है भारत के लिए खतरे की बात यह है कि भारते इंटेलिजन्स ने जानकारी दी है कि सूसाइड ड्रोन के जरिये कश्मीर और जम्मू परिचाड़ादी हमला कर सकते हैं चुनाओ का माहौल है में रोस्तो सतर्क और साब्धान रहने की जरूत है भारत में मुसलमानों को तो परशान किया जा रहा है और कोई आतंगवादी संगठन नहीं कर रहे हैं हां आतंगवादी संगठन जैसे करने वाले काम ही यह लोग क इसके अलावा हम पर ही केस किया जा रहा है यह तो बात अलग है लेकिन चुनाओ का माहौल यह कुछ भी हो सकता है तो आतंगवादी हमला कर सकते हैं यह तो कमाल की बात है हमेशा कि जब भी चुनाओ का माहौल होता है तो तमाम मुद्दो गायब करने के लिए आतंगवाद जाली करके दुनिया को बताया कि चाइना कि कई सारे फाइट जेट और कई सारे युद्पोथ Gum just मेरे दोस्तों आपको बता दूं कि मयममार की आर्मी पर जन्ता की आर्मी भाली पड़ रही है आपक बतादू कि मयम्मार के फौजी जनता आर्मी से डर के बांगला देश भी फरार हो गए हैं यानि अब बांगला देश में भुस्पैट शुरू हो चुकी है तीन दिन पहले इरान ने एलान किया कि हम नियू क्लियर पावर प्रांट बनाएंगे वो विचार तीन दिन पहले का और चौते दिन तस्वीर सामने आ गई हैं बुनिया डाल दी गई है और इरान ने अपने नियू यानि नए नियू क्लियर पावर प्रांट की शुरुआत कर दी है उदर इराक के प्राइम मिनिस्टर से यानि प्रधान मंतरी से इरान के टॉप सिक्योर्टी मिनिस्टर और टॉप अधिकारियों ने खूफिया और चुपचाप बुलाकात की है मेरे दोस्तो रियाग में सॉधी आरप की राजधानी की एक खास तस्वीर आई है ये दोनों वेक्ति कोई आम नहीं एक सॉधी आरप के कमांडर हैं सीनियर कमांडर और दूसरे हैं ऐरान के सीनियर कमांडर ये तस्वीर अमरीका जर्मनी प्रांस ब्रिटेंट पूरे यूरोप और वेस्ट को पेट में दर्द कर देगी में दोस्तों आपको अदो चाइना इरान और रशिया जी हाँ अंतर राष्ट्य वाटर के अंदर खतरना ड्रिल करने की तैयारी कर रहे हैं अमरीका की Lockheed Martin Defense Company ने साओधी अरभ से डील कर ली है जिसके तहत अब साओधी अरभ में Lockheed Martin Air Defense System की मिजाईले और पाट साओधी अरभ में ही अमरीकी कमपनी और साओधी कमपनी मिलकर बनाईगी साथ ही साउथ कोरिया और साउधी अरब ने भी डिफेंस कॉर्परेशन यानि हत्यारों की खरीद फरोथ हत्यारों में एक दूसरे का साथ देना मिलिटरी कॉर्परेशन तमाम एग्रिमेंट कर लिए है वहीं रशिया ने यूकरेशन के एलाके पर बंबारी करी जिसमें चार लोगों की मौत हो गई मेरे दोस्तों एक रूस का MI8 अटैक हेलिकॉप्टर क्रैश हो गया जिसमें रूसी तीन क्रू मेंबर मारे गए कि नैटो के चीफ नहीं हवा बनाई उस हवा के गुबारे में खुदी पिन मारती है के दिया कि अभी रुषिया नैटो पर हमला नहीं करेगा अब ऐसा सुरे फिर शोर क्यों मचा रहा था था बे इस सारी चीजे एक्सपरिमेंट करके उसने अपने आपको बहुत साथा मजबूत कर लिया है उदर जोर्जिया ने बहुत सारे मेरे दोस्तों रशिया ने काए 300 billion dollar की properties हमारी पुरुद्निया में अलग-अलग जगा हैं और अगर criminal ने दिए है रूस ने अधिकारिक तोर पर दिए है कि अगर हमारे विदेशी जगहों को घरों को properties को सीज किया गया तो हम अंतराष्ट है court of justice में केस करेंगे यूक्रेन की military ने जिहां intelligence ने कई सारे वैगनर गुरूप को गिरफतार किया सुडान में और उनसे पूछताज भी की और उसका वीडियो भी जारी कर दिया जियाए है कि वैब को नेएन की सुड़ी को नेएक वाजन अको क्रीन मारे वाप्रोपोन है उहां चारे चारें वैर का यह बात्से इसार गले चार्देम rich वैभनान में घारत्से क्ले कि यह क्रें वाीसンドय को आ सนतरा है क्थी परह न सॉधी आरब में डिफेंस शो हो रहा है जिसमें पूरी दुनिया अपने हत्यारों को दिखा रही है रश्या ने उसी सॉधी अरब में अपना सुखोई अब तक का सबसे टॉप और सबसे खतरनाग फाइट रिजट दिखाया है जिसने पूरी दुनिया में तहल का मचा दिया है अंतर राष्ट प्राइम टाइम रिपोर्ट में आज और अभी के लिए इतना ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे मैं हूँ रजा और आप देख रहे हैं रजा ग्राफी जयहिंद अंतर अंतर चैनल को सब्सक्राइब कर दो लीजद कर दो कर दो